आपके अपने YouTube चैनल ग्रोमो ट्रेडिंग में तो आज हम fundamental analysis करने वाले हैं एक penny share के बारे में guys जिस shares का नाम है deep industry तो इसका भी latest traded price चल रहा है आपर साइड की strength देखने को मिली है और बावन वीक हाई है एक सो आपनी शेयर एंड क्यों है guys उसके जो penny share या large gap share या small gap share को identification किया जाता है गाईस उसके market cap के according से ही जाना जाता है किसी भी company के share के बारे में इस company का share एक penny share है या एक large gap है या mid gap share है तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये 200 रुपे का share एक penny share है guys उसका जो main reason है वो आप यहाँ पे देखेंगे इसका market cap है 1269 रुपे का इस वज़े से ये share एक penny share है guys और ये company एक dividend yield देती है 0.94% का guys और यहाँ पे इस actor का P.E. ratio देखेंगे 13.17 का है और ट्रेलिंग 12 मंत का EPS देखेंगे अर्निंग पर share तो 20.76 का है और यहाँ पे price to book value की ratio निकालेंगे तो 1.12 P.E. है guys और इसकी price to book value है 176 रुपे 57 की पर इसकी wage value है पाँचरबे की इस parameter पर ये company एक penny share है guys जो आपको 196 रुपे के price पे traded price दिख रहा है वो एक penny share है guys और यहाँ पर दिखेंगे काफी अच्छा price action बना कर इसने आयर साइड का breakout दिया है आप इस trend line को draw करेंगे तो ये एक breakout level निकर आएगा guys और यहाँ से आप consider करेंगे तो ये support line निकल कर आ रही है guys और जब भी हम target निकालते हैं जब इसका breakout देता है तो हम इसका 100% ऊपर की side का target लेकर चलते हैं जिसको आप भी follow करके इसका target निकाल सकते है जब इसके इलावा यदि हम चलते हैं इसके return parameter पर तो return भी company ने काफी अच्छे provide किये आप यहां पर देखेंगे के वन वीक में 13% के return दिये हैं वन मंत में 10.15 के return दिये हैं त्री मंत में हैं जाँ हैं बादिए सकता यादिन सकता हैं इसका हैं झाल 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 झाल